नमस्कार, मैं वजीर ढाका Pinnacle Publications से आप सभी का स्वागत करता हूं। जैसा आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं कि Pinnacle Publications के पास में बहुत ज़्यादा वैकेंसी अभी फ़िलहाल 200 से ज़्यादा वैकेंसी GS कंटेंट के लिए, क्योंकि आप जानते हैं कि GS का कंटेंट है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। GS कंटेंट developer की वैकेंसी क्यों इंपॉर्टेंट है? बहुत सारे एग्जाम होते हैं, जैसे आप जानते होंगे, जैसे यूपीएससी के सारे एग्जाम, चाहे वो सीडीएस का एग्जाम हो, यूपी, यूपीएससी जो सिविल सर्विसेज के एग्जाम होते हैं या कोई दूसरे एग्जाम होते हैं, सभी के लिए जो GS का पोर्शन होता है जिसमें कि history, geography, polity, economy, science and technology, ये सारी चीज़ें आती है, करंट अफेयर्स, ये सारी चीज़ें आती है। तो ऐसे ही स्टेट जो एग्जाम होते हैं, स्टेट के एग्जाम होते हैं। इसके अलावा एनसीईआरटी किताबें बच्चे बड़े पसंद करते हैं। एनसीईआरटी के नोट्स टाइप की किताबें होती है, समरी होती है, एमसीक्यू होते हैं। तो इन सब पे हमें कंटेंट को डेवलप करना है, किताबें लॉन्च करनी है, टेस्ट पोर्टल के ऊपर भी चीज़ें, टेस्ट भी लॉन्च करने हैं। उनके लिए मतलब Pinnacle की ऑलरेडी बहुत सारी किताबें आती है, लेकिन हम और तेज़ गति से इसको आगे बढ़ाना चाहते हैं। इसके लिए UPSC, state PCS, NCERT, state exam से रिलेटेड किताबें, रीजनल लैंग्वेज में किताबें जैसे बंगाली है या फिर तेलुगु है, इस पर भी हमारे पास में काफ़ी ज़्यादा डिमांड है कि आपकी एसएससी किताबें, रेलवे किताबें बंगाली में क्यों नहीं, हम बंगाली में पढ़ना चाहते हैं, आपकी वो कैब की किताब बंगाली में नहीं है, तेलुगु में नहीं है, तमिल में नहीं है। तो इस तरह की भी हमारे पास में रिक्वायरमेंट आती है और हम उस पर भी काम कर रहे हैं। रेलवे के एग्ज़ाम आगे आने वाले बहुत सारे एग्ज़ाम होते हैं, 2-3 करोड़ लोग इसमें अप्लाई करते हैं, तो उसके लिए भी GS का कंटेंट काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है। टीचिंग एग्ज़ाम है जिसमें कि सी टेट वगैरह के हुआ या यूपी टेट हुआ, राजस्थान से रिलेटेड हुआ, और भी जो एग्ज़ाम होते हैं स्टेट के जो टीचिंग एग्ज़ाम से होते हैं, उनके लिए भी हमें चाहिए। एसएससी की किताबें तो ऑब्वियसली क्या होते हैं, लगातार हमारी किताबें आती रहती है एसएससी में। इसके अलावा डिफेंस के एग्जाम है और पुलिस के एग्जाम है, अभी भी काफ़ी किताबें पुलिस की आई हुई है Pinnacle की, जैसे दिल्ली पुलिस सेलेक्ट हुआ या यूपी पुलिस सेलेक्ट हुआ, बिहार पुलिस भी, भी आ रही है, ठीक है। तो सारे जो एग्जाम होते हैं कंपटीशन के, उसके लिए GS वाला जो पोर्शन है उसके लिए हमारी स्पेशली ये रिक्रूटमेंट ड्राइव है। तो कम 200 से ज़्यादा स्टाफ जो कि मैं, history, geography, polity, economy, physics, chemistry, bio और हिंदी, हिंदी किताबें इंपॉर्टेंट है, हिंदी वाले भी चाहिए हमें, ठीक है, स्टैटिक जी के, करंट अफेयर्स, ये सारे पोर्शन के कंटेंट वाले हमें चाहिए। काम क्या होता है एक्चुअल में, आप बोलेंगे कंटेंट developer का मतलब क्या होता है, तो जो काम, बहुत सारे काम होते हैं, 15 काम तो मैंने लिखे, लेकिन इससे भी ज़्यादा काम होते हैं, ठीक है, और एज पर रिक्वायरमेंट होते हैं, वो काम है, रोल होता है, वो शिफ्ट होता रहता है। जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पे रिसर्च एंड डेवलपमेंट सबसे बड़ा काम होता है कि अगर मान लो कोई किताब आ रही है तो पहले ये रिसर्च करनी होती है, भैया इस किताब में जो एग्जाम का पैटर्न क्या है, कितने क्वेश्चन किस सब्जेक्ट के आते हैं, किस तरह के क्वेश्चन आते हैं, क्या स्टेटमेंट टाइप के क्वेश्चन आते हैं, डायरेक्ट टाइप के क्वेश्चन आते हैं, मुश्किल आते हैं, आसान आते हैं, कौन से टॉपिक को ज़्यादा कवर करना चाहिए, कौन से को कम करना चाहिए। तो ये रिसर्च एंड डेवलपमेंट का काम होता है, ठीक है। उसके बाद क्या है कि जो क्वेश्चन होते हैं, जैसे बहुत सारे हम लोग प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन बनाने हैं, अभी Pinnacle की किताब यूपीएससी पे भी आई, इसमें प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व होंगे। सी सेट की किताब ऑलरेडी लगभग आखिरी स्टेज पे पहुंची हुई है, सिविल सर्विसेज एप्टीट्यूड टेस्ट से रिलेटेड।
ऐसे ही करंट क्रिएटिंग क्वेश्चन, क्वेश्चन को बनाना, जैसे कि मान लो हमें कोई प्रैक्टिस क्वेश्चन बनाने हैं या क्विज बनानी है या कोई एक्सरसाइज बनानी है, तो इससे रिलेटेड भी चीज़ें आएंगी। थ्योरी कंटेंट को डेवलप करना भी होता है, जैसे यूपीपीएससी से रिलेटेड है या बिहार पब्लिक सर्विस कमीशन से रिलेटेड है या कोई एसएससी से रिलेटेड रेलवे की किताब का GS थ्योरी वाला पोर्शन हुआ, ठीक है, इस तरह से हरियाणा से रिलेटेड हुआ, हरियाणा जीके की थ्योरी हुआ पोर्शन, तो हमें इस तरह के कंटेंट भी डेवलप करने होते हैं। फिर होता है कि किताब को डिजाइन करने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है उसकी आउटलाइन। जैसे होता है ना कोई बिल्डिंग डिजाइन करनी है तो आर्किटेक्ट की ज़रूरत होती है, तो उसी तरह से इंडेक्स है, आउटलाइन उस किताब की डिजाइन करना ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। किताब के जो कंटेंट है या क्वेश्चन है या सॉल्यूशन है, या इस किताब में पूरे में कई टाइप की स्क्रूटनी होती है, 10-12 टाइप से स्क्रूटनी होती है। जब बच्चे आए, जो ज्वाइन करेंगे इनको बताया जाएगा, ट्रेनिंग दी जाएगी इन सारी चीज़ों पे, सारे रोल्स पे ट्रेनिंग दी जाती है जिससे कि वो हमारी रिक्वायरमेंट के अनुसार है वो काम कर पाए। तो ट्रांसलेशन ऑफ कंटेंट ये भी इंपॉर्टेंट होता है, जैसे कि मान लो इंग्लिश का हिंदी में ट्रांसलेशन है या हिंदी में इंग्लिश का ट्रांसलेशन है या फिर बंगाली में ट्रांसलेशन, जो कि मैं रीजनल किताबों की भी बात कर रहा हूँ, तो ये सारी रिक्वायरमेंट हमारे पास होती है। जो कंटेंट हमने डिजाइन कर दिया, अब हमें इंटरनली फीडबैक भी चाहिए होता है, भैया कंटेंट जो बन रहा है वो कैसा बन रहा है, तो उसकी जांच कीजिए, फीडबैक दीजिए, ताकि हम उसमें करेक्टिव मेजर ले पाएँ, ताकि मार्केट में जाने से पहले हम अपने अगर कोई कमी आए तो पहले हमें भी पता चल जाए, ठीक है। फॉर्मेटिंग ऑफ कंटेंट ये सबसे ज़्यादा टास्क होता है, जो रोल होते हैं इन सब में सबसे ज़्यादा फॉर्मेटिंग का होता है, क्योंकि जब तक कि फॉर्मेटिंग किसी कंटेंट की नहीं होती, मतलब सामान को अगर सजाया नहीं जाता, एक तरीके से उसको अलाइन नहीं किया जाता, तो उसकी कोई वैल्यू नहीं है, ठीक है। कंटेंट एडिटिंग, अगर मान लो कोई किताब लिख दी है या कंटेंट लिखा जा रहा है, उसमें फिर चेंजेस करने हैं, तो उस तरह की चीज़ें भी एक इंपॉर्टेंट रोल हो जाता है। PPT making, test series making, quiz making, error removing, dashboard creation, management, ये इतने टाइप के कंटेंट डेवलपमेंट के रोल बताएं, जो कि मैंने लगभग 20-30% के और बहुत सारे रोल होते हैं। जब लोग काम, जब काम करेंगे तब पता चलता है कि वास्तव में किस तरह से काम किया जाता है पब्लिकेशन में या कंटेंट को फास्ट गति से डेवलप करने के लिए, ताकि मार्केट में जब आए तो बेहतरीन कंटेंट है वो बच्चों के सामने नजर आए। अब आ जाता है देखिए यहाँ पे कि हमें किस तरह के नॉलेज एम्प्लॉय चाहिए। एक तो क्या है, ये परमानेंट टाइप के जॉब है, मतलब कि ये नहीं है कि एक प्रोजेक्ट के लिए दो प्रोजेक्ट, प्रोजेक्ट Pinnacle में चलते रहते हैं, प्रोजेक्ट क्या है चलते रहते हैं, तो जो परमानेंट टाइप के एक दो महीने के लिए नहीं, जो लंबे समय तक काम करना चाहते हैं, ताकि हमारी ट्रेनिंग भी होती है, उसमें समय लगता है, साथ साथ ट्रेनिंग चलती है अलग अलग रोल के ऊपर, ठीक है। तो गुड नॉलेज ऑफ सब्जेक्ट ये तो होना ही होना चाहिए। अगर किसी का मान लो हिस्ट्री पे बहुत अच्छी कमांड है, किसी की करंट अफेयर्स पे कमांड है, किसी की ज्योग्राफी कमांड है, ठीक है, और या कमांड किसी सब्जेक्ट पे वो डेवलप कर सकता है। फ्लेक्सिबल है, जैसे जैसे ऑर्गेनाइजेशन के पास अलग अलग टाइप के काम आ, होते हैं, जैसे कि अगर कोई एग्जाम यूपी का एग्जाम है तो यूपी के ऊपर ज़्यादा फोकस होगा, बिहार का एग्जाम है तो बिहार पे होगा, रेलवे का एग्जाम है तो रेलवे पे फोकस होगा। तो इस तरह से क्या होता है, ऑर्गेनाइजेशन के अलग अलग समय पर अलग अलग रिक्वायरमेंट होती है, किस पे ज़्यादा फोकस करना है, किस पे कम फोकस करना है।
लर्निंग एटीट्यूड होना चाहिए। जो फ्लेक्सिबल है, लर्निंग एटीट्यूड है, लॉयल है, वो बहुत ज़्यादा Pinnacle के लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है और जो इनमें कंप्रोमाइज़ करता है वो Pinnacle पे कृपया करके अप्लाई भी ना करें। टाइपिंग स्किल अच्छी होना जरूरी है। किसी को बहुत अच्छा नॉलेज है, हमारे कोई काम का नहीं अगर उसकी टाइपिंग स्किल अच्छी नहीं है तो। टाइपिंग बहुत बड़ी आर्ट है, स्किल है और ये होना जरूरी है, कोई भी रोल हो चाहिए, ठीक है। Must have own good condition laptop. आपके पास में लैपटॉप होना ज़रूरी है अच्छी कंडीशन का, क्योंकि आपको अपना ही लैपटॉप इसमें इस्तेमाल करना है कंटेंट को बनाते टाइम में, और ऑफिस से ही काम होगा सारा। किसी को ये नहीं सोचना चाहिए कि मैं घर पे बैठा मुझे काम मिल जाए, ऐसा नहीं है। कृपया करके वो इस तरफ यहाँ पे देखने की कोशिश भी न करें। अगर आपको कोई काम जॉब अप्लाई कर रहे हो तो पहले देख लीजिए कि किस तरह की जॉब है। गुड़गांव में जॉब है, आपके पास लैपटॉप होना चाहिए, टाइपिंग अच्छी आनी चाहिए, सब्जेक्ट का नॉलेज होना चाहिए, आपके अंदर फ्लेक्सिबिलिटी होनी चाहिए और लंबे समय तक काम करने की हो, ये नहीं पंद्रह दिन के लिए मैं काम करना चाहता हूँ, ऐसा नहीं, ठीक है। तो ये इस कुछ से एक रिक्वायरमेंट होती है। अप्लाई कैसे करना है, एक तो क्या है कि कोई ईमेल है या फिर कोई व्हाट्सअप है या फ़ोन है वो न करें, सिर्फ और सिर्फ जो प्रोसेस दिया हुआ है उसी को पालना करना, उसी में सब कुछ है आपका डिटेल वहां पे पूरी जानकारी भी है और लिंक दिया हुआ है, उसी के जरिए ही अप्लाई करना है। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगा और उसी के जरिए ही आपको अप्लाई करना है। इसके बाद में अगर कैंडिडेट हमारे अनुसार है तो हम कॉल करेंगे, शॉर्टलिस्टेड कैंडिडेट को ही कॉल किया जाएगा, बाकी कैंडिडेट को कोई हम लोग अप्रोच या कॉल या कुछ भी नहीं करने वाले हैं। तो कृपया करके ईमेल या वो न करें, क्योंकि उनको ये समझ लेना चाहिए कि आपका बायोडाटा है वो शॉर्टलिस्ट नहीं हुआ है, ठीक है। Apply only you fill you fulfil the requirements. देखो आपका भी टाइम इंपॉर्टेंट होता है, हमारा भी टाइम इंपॉर्टेंट होता है, तो ऐसा नहीं है कि आपकी आप इसमें बिल्कुल भी नज़दीक भी फिट नहीं हो रहे हैं और वैसे अप्लाई कर रहे हैं तो चलो देख लेते हैं अप्लाई करने में क्या जाता है। जाता है, आपके भी इमेज खराब होती है, हो सकता है कल को हमारी कोई दूसरी रिक्वायरमेंट आए और आपने पहले किसी गलत जॉब पे अप्लाई कर दिया हो तो आपके लिए दिक्कतें हैं, ठीक है। Must avoid, kindly do not send any email, call और व्हाट्सअप मे टू ये क्या है कि आपको डिस्क्वालिफिकेशन करवा देगी। अगर आपने कोई ईमेल बार बार कर रहे हैं, कोई व्हाट्सअप कर रहा है बताने के लिए मेरा क्या हुआ, मैंने अप्लाई किया था, कृपया करके इस तरह की आदतें न डालें, क्योंकि ऑर्गेनाइजेशन के पास इतना टाइम नहीं होता कि हर ईमेल का वो जवाब देता घूमे या हर व्हाट्सअप का वो जवाब देता घूमे। हमें रेलेवेंट कैंडिडेट को ही अप्रोच करेंगे और कृपया करके आप ये देखिए कि अगर आप इसमें फिट बैठ रहे हैं तभी अप्लाई करें, ठीक है ना। अपना भी टाइम इंपॉर्टेंट होता है और दूसरों का भी इंपॉर्टेंट होता है, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है चीज़ें। तो मैंने बता दिया अप्लाई कैसे करना है, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया, उसके जरिए अप्लाई करना है। मोटे तौर पे क्या हुआ, मोटे तौर पे हम लोग GS की स्ट्रॉन्ग ड्राइव चला रहे हैं अलग अलग कॉम्पिटिशन एग्जाम के लिए, ठीक है। गुड़गांव में वैकेंसी है, लैपटॉप आपके पास में होना चाहिए, सब्जेक्ट नॉलेज होना चाहिए, टाइपिंग स्किल आपकी होनी चाहिए, फ्लेक्सिबिलिटी आपके अंदर होनी चाहिए, लर्निंग एटीट्यूड होना चाहिए, ये रिक्वायरमेंट है। ऑल द बेस्ट. मुझे लगता है यही था इसमें पूरा बताने के लिए।